जी हां दोस्तों जो बड़ी खबर आ रही आपको बता दें निर्वाचन आयोग ने विश्च चुनाव को लेकर एकजिट पोल के प्रड़साड़ पर लगाई रोग दोस्तों बात करेंगे इस पूरी खबर की विश्चार से आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें दरसल आपको बता दिन निर्वाच अ आयोग ने आगामी विधानसवाचनों की स्वातन्त ता एवं निस्पक्सता को बनाया रखने के लिए उनके सम्मद में मतदान समाप्थोने तक एकजिट पोल प्रड़साड करने पर मंगलवार को रोक लगा दी है मिजोरम अधिप्रदेश 36 गड़ राजिस्तान ओटते लंगना के विधानसवाचनों के साथ तथा नकलेंड में ताफिस तुरक्ची सीट के लिए होने वाली उप्चनों के सम्मद में ये रोक 7 नवंबर कुनहनां 7 बज़े से 30 नवंबर तक बढ़ा दी गई है चा बज़े तक परवावित होगा दोस्तों आयोग की ओड़ से जारी अधुसोचना के मताबिक लोग प्रतिने तुतु है अधिनें 1954 के धारा 126 के उपधारा एक अधिन प्राप्त सक्तियों का उप्योग करते हैं उनिर्वाचन आयोग उक्तधारा की उपधारा दो के उपवंधों के मद्दे नजर 7 नवंबर को पुर्णान 7 बज़े से 30 नवंबर साम साल 6 बज़े की आउधी के बीच किसी भी परकार के एक्जिट पोल रोक लगा रहा है आयोग ने कहा है कि इंचुनाओं के सम्मद में मतदान की समाप्त होने से पहले 48 घंटों के दुरान किसी लाक्टोनिक मीडिया में जन्मत सर्वे रिपोर्टिंग भी प्रसालित नहीं किजा सकती